हेलो गाईज स्वागत है आप सभी का आज के मेरे इस नए व्लोग पे सो गाईज बहुत दिन से मेरा ब्लोग नहीं आ रहा था क्योंकि फोन में थोड़ा प्रॉब्लम था तो चलिए कोई नहीं अब रेगुलर ब्लोग आएगा और देखिए अभी हम कहां है पाफी जोर सोर से और पता नहीं क्या बन रहा है अभी तो आधा धुरा बन जाया तो प क्योंकि अब बन रहा है तो चलिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजये गाईज क्या आप को कहीं जाने जरोत होगा मेरे चैनल पर आपको सब पंडाल पहले ही देखने मिल जायेगा तो चलिए ब्लोग करते हैं आप लोग बने रहेगा ये जीई मैदान बन जाएगा तो और जबरदस लेगा देखे घेरा बंदी किया हुआ है कि कोई अंदर ना जा सके जब तक कंप्लीट नहीं होगा आप देख नहीं सकते हो देखे थोड़ा थोड़ा दीख रहा हो गाईज बहुत अच्छा इस पर पंडाल बना बनाया जा रहा है क्या सेर अब पुरा बनेगा तब पता चलेगा तो यह कासीदी दुरगा पुजा मैदान देखे यह तो आप याद ही होगा आपको यह मंदिर दुरगा मा का उसी का जैस्ट बगल में मैदान है देखे और यह देखे गाईज यह है एगरिको दुरगा पुजा मैदान यह देखे काफ़ी खुब्सूरत लग रहा है अब थोड़ा मोरा काम इसका बच्चा है गाई लगभग हो ही गिया है कि दो देखें कि अब यह सब लगेगा सजाबट का समान सब है कि पूरा कंप्लीट हो जाए तो काफी बहतरीन लगए गाई देखें कि महालक्षमी मंदिर बनाया जा रहा है कि देखें गाई यह है निवसिद्गोरा दुर्गापुजा पंडाल और इस साल छत्रपती सीवाजी का महल का स्वरूप दिया जा रहा पंडाल को देख सकते हो आप आधा है ज्यादा बन गिया है पंडाल गाई देखें अब थोड़ा मोरा बच्चा है काम और अभी अंदर तो जाने नहीं दिया जा रहा है पूरा कंप्लीट हो जाए तो काफी बहतरीन लएगा गाई अब देखें जूला उला भी लगता है थोड़ा मोरा यहां पे पूरा बनेया तो काफी जवरदस्त लएगा गाईज पंडाल देखे निव सिद्गोरा दुरुगापुजा पंडाल सो गाईज अभी यह जो आप पंडाल देख रहे हो लगबग बन ही गिया है आधाय जादा यह हमारा भीरसानगर सरकारी कुवामैदान का पंडाल है देखे जो चंद्रयान अभी गया था उसी यह थीम पे पंडाल को बनाया गिया है और अब जाद इन है नहीं पंडरतारिक से नवरातरी है स्टार्ट हो रहा गाईज देखे लगबग बन चुका है पंडाल और यह देखे गाईज यह आपका संडे मार्केट का पंडाल है देखे आज मार्केट लगा है यह भी लगबग बन के रेडी है थोरा मोरा बच्चा है गुकष्या की वश्या अज्टुरु बार है तो आज मार्कट लगा है संड़े को याम मार्कट लगता है आपन गँए हाँ ही ठीकठा की पंडाल बन्द रहे है है क्यों थ्यादर नामोरा बच्च्चा है गास पंडाल और यह एक यह है टेलको का पंडाल यह तो लगबग मेरे मों लगता पूरा बन ही चुका है और देखे, काफी खुबसूरत लग रहा गा इच पंडाल यह देखे, इधर आपका पेट्रॉल पंप है पेट्रॉल पंप का इधर आप ज़स्ट ठलका आगे आओगे तो यह वाला पंडाल है काफी खुबसूरत लग रहा गाई इसमें अभी और सजावट किया जाएगा तो और अच्छा लएगा तो अब भी आईएगा, देखिए पंडाल को और यह देखे गाईज सूरज पेट्रॉल पंप है टेल को उसी गजस्ट सामने में देखे सीरी से जाने से एक पंडाल है सीरी बना हुआ है, सीरी से आप नीचे जाओगे तो एक पंडाल है हलका आपको दीख रहा होगा और यह देखे गाईज, काफी खुबसूरत है पंडाल तो लगभग पूरा बन ही चुका है देखिए थोरा मोरा और सजावट बच्चा है और काफी खुबसूरत लग रहा है गाईज पंडाल पूरा कंप्लीट हो जाए तो और खुबसूरत लएगा देखिए लकरी उकरी अभी फेका हुआ है अभी और बाकी है अंदर में काम देखिए पुरा कम्प्लीट होगा तो काफी खुबसुरत लहाए गाई देखे देख रहाए अभी और काम बच्चा है अंदर में देखे अभी काम चल ही रहाए गाई औरे देखे मैदान है काफी जगा है गाई जे वला पंडाल के यहाँ देखिए हुला हुला भी लगेगा तो आप जम सेथपूर से बिलॉंग करते हो तो आप तो जानते ही होंगे गाई सूरज पेट्रोलपम का बगल में पंडाल है और यह है गाई गोलमूरी में रोड का पंडाल फिर घॉल मुरी Vayr cud एक फिल्मूरी में रोड़ और इसी का जस्त में वला पंडाल है लेक्हे आवी यहां भी त्यारी चलही रहा है बन रहा है आंधर में देखिण इदे आवि अंदर में उर्पी बन रहा जैज पानि को बी क्या पंडाल बन रहा है सवर वैं मूरती यहीं चे बन रहा है देखे गाइज धुरा बन जाया तो और अच्छा लेगा भी आधा धुरा बना है यह गाइज टूइला डूंगरी जो कि गोलमूरी में है देखे गोलमूरी में रोड है में रोड से आगे आप आओगे तो साक्ची जाता है रोड उसी के सामने वाला पंडाल है देखे यह भी लगभग बन ही चुका है गाइज देखे अभी तैयारी चल रहा है कि अंदर में का देखे गाइज यहां भी अंदर काम चल रहा है जंगल कन्या है यह देखे गाइज अभी पुरा कंप्लीट नहीं हुआ अभी बन ही रहा है जंगल कन्या काइब का थीम पे कुछ बन रहा है आज में सुना जैसे अंदर में तीवी बन रहा है काफी अभी स्यारी चल रहा है देखे बन जाया तो काफी मस्त लए रहा है जाती अभी कितना अच्छा लग रहा है जंगल कन्या किम पे पंडाल बन रहा है और यह देखे गाए यह है टीम प्लेट इबनिंग कलब में पंडाल बनता है हर साल देखे काफी कुछ बना है और यह लग बन के पूरा रेडी ही है काफी अच्छा लग रहा है अंदर में मूर्ती भी बन देखे प्रहा देखे रहा है इसलिए पंडाल बनता है झाल झाल